क्लास नाइन फिजिक्स कंटिन्यू करते हैं। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था इक्वेशन ऑफ मोशन के बारे में। इक्वेशन जो कि नोटेशन फॉर्म में था, इक्वेशन का प्रूवमेंट हमने पढ़ा था। आज हम लॉ ऑफ मोशन की चर्चा करेंगे। लॉ ऑफ मोशन की संख्या तीन है। There are three law of motion given by Newton. Law of motion भी न्यूटन के द्वारा दिया गया है और इक्वेशन ऑफ मोशन भी न्यूटन के द्वारा दिया गया है। इक्वेशन ऑफ मोशन की संख्या भी तीन है और लॉ ऑफ मोशन की संख्या भी तीन है। इक्वेशन यानी कि समीकरण, जो समीकरण है गति का समीकरण, जब कोई वस्तु गति की अवस्था में रहती है तो वहां पे वह वैलिड है। और लॉ ऑफ मोशन गति का नियम, गति का नियम जब कोई वस्तु गति की अवस्था में रहती है तब ये वैलिड है। यहाँ पे आपको ध्यान देना है इक्वेशन यानी कि समीकरण जो कि एक नोटेशन फॉर्म है, एक सिंबल के द्वारा हम रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन यहाँ नियम है तो नियम जो है वो स्टेटमेंट होगा, एक कथन होगा। अकॉर्डिंग टू this law, इस तरीके से एक स्टेटमेंट होगा तो इसको हम लॉ कहेंगे। जनरली हम क्या करते हैं, लॉ को इक्वेशन समझ लेते हैं, इक्वेशन को लॉ समझ लेते हैं। तो यहाँ पे डिफरेंस आपको बना के चलना है। इक्वेशन का मतलब नोटेशन फॉर्म, इक्वेशन आपके तीन है, एक बार फिर हम उनको रिमेंबर कर दे रहे हैं। पहला है v is equal to U plus A T, दूसरा है S is equal to U T plus half A T square, तीसरा है v square is equal to U square plus two A S. ये आपके इक्वेशन है। आज हम लॉ की बात करेंगे, गति के नियम की बात करेंगे। तो गति के कितने नियम है हमारे पास? तीन नियम है। किसके द्वारा दिए गए हैं? न्यूटन के द्वारा। There are three law of motion given by Newton. तो यहाँ पे हम फर्स्ट लॉ की बात करते हैं। तो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से भी हम जानते हैं। चाहे आप फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन कहिए, चाहे आप लॉ ऑफ इनर्शिया कहिए। तो फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग हम क्या समझ सकते हैं? According to first law of motion, inverted comma में हमने लिखा है, an object to be in rest it will remain in rest, and an object to be in motion it will remain in motion unless acted upon by external force. कहने का मतलब, अगर कोई वस्तु विराम की अवस्था में है तो विराम की अवस्था में ही रहेगी, और यदि गति की अवस्था में है तो गति की अवस्था में ही रहेगी। कब तक रहेगी? जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल अप्लाई नहीं होता है। जब तक कोई बाहरी बल नहीं लगाया जाता है तब तक उसकी अवस्था में परिवर्तन नहीं होता।
यहाँ पे कोई भी वस्तु है तो उसकी दो ही अवस्था होगी, एक विराम की अवस्था होगी या एक गति की अवस्था होगी। विराम की अवस्था का मतलब है समय के साथ उसकी स्थिति में अगर परिवर्तन नहीं हो रहा है तो विराम की अवस्था है। समय के साथ अगर स्थिति में परिवर्तन हो रहा है तो गति की अवस्था में है। यानी अगर गति की अवस्था में है तो गति की अवस्था में ही रहेगी, और अगर विराम की अवस्था में है तो विराम की अवस्था में ही रहेगी। ऐसा कब तक होगा? जब तक उस पर कोई बाहरी बल अप्लाई नहीं होता है तब तक उसकी अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं आता है। तो यहाँ पे फिर एक बार हम रिपीट करते हैं, an object to be in rest it will remain in rest, and an object to be in motion it will remain in motion unless acted upon by external force. यहाँ पर क्या है कि अगर कोई वस्तु विराम की अवस्था में है तो विराम की अवस्था में रहेगी। यहाँ पे चाहना शब्द नहीं प्रयोग करेंगे, रहना नहीं चाहती वो रहेगी ही, और अगर गति की अवस्था में है तो गति की अवस्था में ही रहेगी। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि उसकी अवस्था में जो चेंजेज आ रहे हैं, अवस्था परिवर्तन जो हो रही है वो बाहरी बल के कारण हो रही है। जैसे कोई वस्तु जहाँ पे रखी है वो वहीं पे है, विराम की अवस्था में। जब आप बल लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं, एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं, तो उस वस्तु की अवस्था में परिवर्तन हो जाता है। हो सकता है आप गति में उसको परिवर्तित कर दें या फिर डायरेक्शन में परिवर्तित कर दें, जैसा आप चाहेंगे बल के द्वारा उसको आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम समझते हैं जो ले ला के दो पार्ट हैं, एक तो है कि जब तक वो रेस्ट में है रेस्ट में रहेगी, दूसरा है जब तक वो मोशन में है मोशन में रहेगी। रेस्ट का तो ठीक है, आप जनरली देखते हैं अपनी लाइफ में, लेकिन जो यहाँ पे मोशन की बात कर रहे हैं इसका मतलब यह है कि एक बार आपने साइकिल को चला दिया तो फिर वो चलती रहे हमेशा। ये नियम तो यही कहता है ना कि एक बार अगर वो मोशन में आ गया तो मोशन में ही रहेगी, ऐसा लेकिन जनरली नहीं होता है। तो यहाँ पे आप ध्यान देंगे जो आपकी साइकिल है इन्वायरमेंट में आप उसको चला रहे हैं तो उसमें काफी अपोजिंग फैक्टर्स हैं। पहला अपोजिंग फैक्टर है कि जो आपका टायर है उसके बाल बियरिंग में जो फ्रिक्शन है, जो घर्षण है, जो कि मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है। दूसरा, आप जिस पर्यावरण में हैं एक पूरा हवा का घेरा है, आप हवा के हवा के परतों को चीरते हुए आगे निकलते हैं तो वो भी एक प्रतिरोध का काम करता है। यानी ये सभी जो फैक्टर हैं अगर इनको हम रिमूव कर दें तो आप देखेंगे कि अगर एक बार गति में हो गया तो काफी कुछ हद तक वो गति में ही रहेगी। जैसे एक छोटी सी जो कार होती है, टॉय खिलौने वाली जो कार होती है, जब उसको आप खुरदरे सरफेस पर चलाते हैं तो थोड़ी दूरी तक जाती है, लेकिन जब एकदम प्लेन सतह पर चलाते हैं तो काफी दूर तक जाता है। तो जो आप प्लेन सतह पर चला रहे हैं तो उसकी सतह जो है खुरदरे की अपेक्षा कम घर्षण है उसमें, यानी घर्षण कम हो गया है तो उसकी क्या हो गया, मोशन की रेट ज्यादा हो गई, यानी ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। और अगर फ्रिक्शन बढ़ गया, जो खुरदर सतह है उससे घर्षण ज्यादा हो गया, तो वहां पे क्या कर रहा है, आपका जो खिलौना है कम दूरी तय कर रहा है। इसका मतलब अगर घर्षण रहित हो जाए तो काफी कुछ तक हद तक इस लॉ को आप प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे हमने लिखा है इनर्शिया, एक वर्ड जिसको आप जड़त्व कहते हैं। इनर्शिया की हिंदी जड़त्व होती है। इनर्शिया क्या है? प्रॉपर्टी ऑफ मैटर या property of object that oppose the state of object. कहने का मतलब इनर्शिया क्या है, जड़त्व क्या है? ये वस्तु की प्रॉपर्टी है जो कि अपनी अवस्था परिवर्तन का विरोध करता है। यानी अगर वो गति में है तो गति में ही रहना चाहेगा, और अगर विराम में है तो विराम में ही रहना चाहेगा। इनर्शिया तीन प्रकार की होती हैं। एक होता है इनर्शिया ऑफ रेस्ट, दूसरा होता है इनर्शिया ऑफ मोशन, तीसरा होता है इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। यानी गति का जड़त्व, विराम का जड़त्व और दिशा का जड़त्व। तो इनर्शिया क्या है कि किसी वस्तु में जो उसकी स्टेट है उसी को अपोज करना, यानी स्टेट में परिवर्तन ना हो तो ये इनर्शिया कहलाता है, जड़त्व कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप आराम से कमरे में बैठकर टीवी देख रहे हैं और आपसे कोई काम कहा जा रहा है तो आप सोचेंगे कि काम हमें ना करना पड़े, क्यों कि आपकी विराम की अवस्था है तो आप विराम की अवस्था में बने रहना चाहते हैं। आप नहीं चाहते कि हम गति की अवस्था में आए, उठें और जाकर एक गिलास पानी दें। तो यहाँ पे जो आप अपोज कर रहे हैं अपनी अवस्था परिवर्तन का, यही जड़त्व है। इसी को हम जड़त्व समझ सकते हैं। यानी जड़त्व क्या है कि जितनी भी वस्तुएं हैं उन सभी में इनर्शिया की प्रॉपर्टी पाई जाती है। अब भाई वस्तु दो ही स्टेट में होगी, या तो गति की अवस्था में होगी या तो विराम की अवस्था में होगी। यानी जो इनर्शिया की प्रॉपर्टी है ये प्रॉपर्टी ऑफ मैटर हो गई, तो चाहे वो सजीव वस्तु हो चाहे वो निर्जीव वस्तु है, दोनों में इनर्शिया की प्रॉपर्टी पाई जाएगी। अगर वस्तु विराम में है तब भी उसमें इनर्शिया ऑफ रेस्ट है, और गति में है तब भी उसमें इनर्शिया है, इनर्शिया ऑफ मोशन है। यानी इनर्शिया क्या है कि उसकी अवस्था में जो परिवर्तन हो रहा है उसी का विरोध जो कर रहा है वही उसकी इनर्शिया है, उसी जड़त्व है। यहाँ पे एक वर्ड हमने और लिखा है मोमेंटम। मोमेंटम को हम संवेग कहते हैं। Momentum is equal to mass into velocity.
मोमेंटम को हम पी से दिखाते हैं, पी बराबर एम इंटू we. मास यानी कि द्रव्यमान आपका, जिसको एम से रिप्रेजेंट करते हैं, वेलोसिटी जिसको आप वी से रिप्रेजेंट करते हैं। मोमेंटम को हम क्या बोलते हैं? संवेग। संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग। अगर कोई वस्तु है, उसके पास द्रव्यमान है और we velocity से ट्रेवल कर रही है, तो उसके द्रव्यमान को वेलोसिटी से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, मोमेंटम आपको मिल जाएगा। मोमेंटम को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? पी से। पी बराबर m into V. Momentum is equal to mass into velocity. अब चूँकि वेलोसिटी दो प्रकार की होती है, एक इनिशियल वेलोसिटी होती है, एक फाइनल वेलोसिटी होती है। इनिशियल वेलोसिटी को यू से रिप्रेजेंट करते हैं और फाइनल को वी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे अब मोमेंटम भी आपके दो प्रकार के होंगे। P बराबर m into you. अगर P बराबर m into you कह रहे हैं तो ये हो गया initial momentum, m into u, ये हो गया इनिशियल मोमेंटम। और P बराबर mv, ये हो गया फाइनल मोमेंटम। लेकिन जनरली हम P बराबर mv का ही प्रयोग करते हैं, जहाँ जरूरत पड़ती है वहाँ पे इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम की बात करते हैं। मोमेंटम हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि सेकेंड लॉ ऑफ मोशन में मोमेंटम का प्रयोग होगा। अब आते हैं सेकेंड लॉ ऑफ मोशन पे। सेकेंड लॉ ऑफ मोशन को लॉ ऑफ फोर्स के नाम से भी आप जानते हैं, क्योंकि इससे फोर्स का हमें इक्वेशन मिलता है। सेकेंड लॉ को हम लॉ ऑफ फोर्स भी कहते हैं। According to second law of motion, applied force is directly proportional to rate change of momentum. देखिए, हमने अभी आपको मोमेंटम बताया था, तो मोमेंटम का हम प्रयोग यहाँ पे करेंगे। अप्लाइड फोर्स एफ, अगर किसी ऑब्जेक्ट पर आप बल लगा रहे हैं तो जो आप बल लगा रहे हैं कैपिटल एफ, वो रेट चेंज इन मोमेंटम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। यानी इस ऑब्जेक्ट में जितना मोमेंटम चेंज होगा वो आपके द्वारा लगाए गए बल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। क्योंकि ऑब्जेक्ट है तो उसके पास द्रव्यमान भी होगा, और अगर आप बल लगा रहे हैं तो उसके स्टेट में परिवर्तन भी होगा, और उसकी वेलोसिटी हम यहाँ पे यू ले लेंगे इनिशियल के लिए, वी ले लेंगे फाइनल के लिए। तो यहाँ पे applied force is directly proportional to rate change in momentum, ये आपका सेकंड लॉ ऑफ मोशन है। सेकंड लॉ ऑफ मोशन को लॉ ऑफ फोर्स भी कहते हैं। लॉ ऑफ फोर्स इसलिए कहते हैं कि इससे हमें फोर्स का व्यंजक मिलता है। दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि सेकंड लॉ को हम यूनिवर्सल लॉ कहते हैं, यूनिवर्सल लॉ ऑफ मोशन कहते हैं। यूनिवर्सल लॉ इसलिए कहते हैं कि सेकंड लॉ के द्वारा ही आप फर्स्ट लॉ प्राप्त कर सकते हैं और थर्ड लॉ प्राप्त कर सकते हैं। यानी सेकंड लॉ आपका क्या हो गया, यूनिवर्सल लॉ हो गया।
तब यहाँ पे हम ध्यान देते हैं, capital F is directly proportional to rate change in momentum. Rate लगा है, रेट चेंज, रेट लगा है तो मतलब टाइम इसमें इंक्लूड है। रेट को आप हटा दीजिए तो यहाँ पे टाइम नीचे आ जाएगा, तो हमने रेट को हटा दिया। तो F is directly proportional to change in momentum by time. Change in momentum आप कैसे निकालते हैं? जैसे आप चेंज इन वेलोसिटी निकाले थे एक्सेलरेशन के लिए, आप लिखते हैं एक्सेलरेशन बराबर रेट चेंज इन वेलोसिटी या change in velocity upon time taken. Change in velocity आपने कैसा निकाला था? Final velocity minus initial velocity. तो ऐसे ही F is directly proportional to final momentum minus initial momentum. M V क्या है आपका? फाइनल मोमेंटम। एम यू क्या है? इनिशियल मोमेंटम। तो M V minus M U by two change in momentum हम निकाल रहे हैं। तो F is directly proportional to M आप कॉमन ले लीजिए, तो V minus U by T, V minus U by T यानी final velocity minus initial velocity upon time taken, इसको हम एक्सेलरेशन कहते हैं, स्मॉल ए से रिप्रेजेंट करते हैं। तो F is directly proportional to M A, proportionality आप हटाएँगे तो एक कांस्टेंट आएगा के, यहाँ पे के की वैल्यू हमने वन ले लिया तो एफ बराबर क्या मिल गया? एम इंटू ए, ए ही हो गया। Force is equal to mass into acceleration, F is equal to M into A. ये आपका सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है। चलते हैं थर्ड लॉ पर। थर्ड लॉ ऑफ मोशन को हम लॉ ऑफ एक्शन रिएक्शन के नाम से भी जानते हैं। थर्ड लॉ क्या है? लॉ ऑफ एक्शन रिएक्शन, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तीसरे नियम को हम क्या कहते हैं? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। Every action there is equal and opposite reaction. बस एक लाइन में यही इतना है थर्ड लॉ की statement. Every action there is equal and opposite reaction. यहाँ पे हमने मैथमेटिकल फॉर्म भी लिखा है, F one two is equal to minus F two one. यहाँ पे ध्यान देंगे, जैसे मेरी हथेली है, इस हथेली से अगर हम इस कॉपी पर बल लगाएँगे, फोर्स लगाएँगे, तो यह कॉपी भी उतना ही बल और विपरीत दिशा में हमारी हथेली पर लगाएगा। तो हथेली से जो हम बल लगा रहे हैं वो कहलाया एक्शन, और एक कॉपी जो बल लगा रही हमारी हथेली पे वो कहलाया रिएक्शन। यानी हम क्रिया कर रहे हैं, अपने हाथ से इस कॉपी पर बल लगा रहे हैं तो क्रिया हुआ, या कॉपी हमारी हथेली पर विपरीत दिशा में बल लगा रही तो प्रतिक्रिया हुआ। तो एफ वन टू का मतलब है कि फर्स्ट ऑब्जेक्ट के द्वारा सेकंड पर लगाया गया क्रिया।
फर्स्ट के द्वारा सेकंड पर लगाया गया क्रिया बराबर बराबर होता है विपरीत दिशा में सेकंड के द्वारा फर्स्ट पर लगाया गया प्रतिक्रिया, यानी फर्स्ट ऑब्जेक्ट के द्वारा सेकंड पर लगाया गया बल बराबर एवं विपरीत होगा सेकंड के द्वारा फर्स्ट पर लगाया गया बल। तो इसको हम क्रिया कह रहे हैं, इसको हम प्रतिक्रिया कह रहे हैं। तो एक क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है, प्रत्येक क्रिया का उतना ही एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। स्टेटमेंट क्या है? प्रत्येक क्रिया का उतना ही एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। क्रिया प्रतिक्रिया के नियम के द्वारा ही आप पृथ्वी पर चल सकते हैं। पृथ्वी पर जो आप चलते हैं वो क्रिया प्रतिक्रिया के नियम के आधार पर ही आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। आप अपने पैर से पृथ्वी पर बल लगाते हैं, यानी आप अपने पैर से पृथ्वी पर क्रिया करते हैं, तो पृथ्वी उतना ही बल एवं विपरीत दिशा में आपके पैर पर लगाती है, जो कि प्रतिक्रिया है। यानी आप पैर से क्या कर रहे हैं? क्रिया। पृथ्वी क्या कर रही है आपके पैर पर? प्रतिक्रिया। तो हम यहाँ पे मैथमेटिकल फॉर्म से समझ सकते हैं एफ वन टू बराबर माइनस एफ टू वन। कहीं कहीं वन टू के स्थान पे ए बी भी ले लेते हैं, तो F A B is equal to minus F B A reverse हो जाएगा। यानी दो ऑब्जेक्ट अब यहाँ पे हमने पहले वन टू लिया था, अब ए और बी नेमिंग कर रहे हैं। ए के द्वारा बी पर लगाया गया बल बराबर, ये माइनस क्या दिखा रहा है? विपरीत, बराबर एवं विपरीत बी के द्वारा ए पर लगाया गया बल। या ऐसे कह सकते हैं ए के द्वारा बी पर लगाया गया क्रिया बराबर एवं विपरीत बी के द्वारा ए पर लगाया गया प्रतिक्रिया। तो प्रत्येक क्रिया का उतना ही एवं विपरीत क्या होती है? प्रतिक्रिया होती है। Every action there is equal and opposite reaction. Every action there is equal and opposite reaction. ये आपके तीन लॉ हुए।